Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने कंप्यूटर के विंडोज़ का installation date कैसे फाइंड करेंगे अपने कंप्यूटर में। तो इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो installation date देखने के लिए आपको यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है और cmd खोलना है आपको, command prompt. Command prompt खोलने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है systeminfo, systeminfo और एंटर करेंगे तो ये सिस्टम का जो सारा डिटेल्स है वो यहाँ पे आपको दिखा देगा। ओके, तो यहाँ पे जब आप ऊपर करेंगे इसे फाइंड करेंगे, यहाँ पे ओरिजिनल सिस्टम installation date ऐसा कुछ होगा। हाँ जी, ओरिजिनल इंस्टॉल, install date आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने रेड कलर का मार्क करके दिखा रहा हूँ आपको ओरिजिनल install date, जो कि है चार यानी कि 10 अप्रैल 2019 को नौ बज के सैंतीस मिनट में सुबह में मैंने किया था। ठीक है, तो ये है इसकी ओरिजिनल installation date. तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.